हेलो स्वागत है आपका फ्री जिके के चैनल पे मेरा नाम है किरन भावर आज के इस वीडियो में हम नवंबर 2022 के 20 महत्पून करेंट अफेर कवर करने वाले हैं काफी जादा इंपॉर्टन वीडियो है वीडियो को लास तक जरूर दिखेगा आपकी एक्जाम में यहां से कोशन सा सकते हैं आपको रिविजन करने के इसका पीडियो मिलेगा डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है वहां से आप इसली डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए शुरू कहते हैं फर्स्ट कोशन से फर्स्ट कोशन है किसने हालही में अपनी नई पुस्तक नाव यू बृत का विमोचन किया है किसने किया है राखी कपूर ने राखी कपूर ने अपनी पुस्तक नाव यू बृत का विमोचन किया किसे किया गया है राजेंद्र परवार को सम्मानित किया गया है अभी हाल ही में कौन सा है कौन सा है इसमें से मुंबई है करेक्ट अंसर अप्शन सी वाला क्या नाव हिनका क्रिस्टियानो रोनाल्डो करेक्ट अंसर अप्शन एवाला क्रिस्टियानो रोनाल्डो ये पहले ऐसे फुटबॉलर है जो पांच वर्ल्ड कप में गोल करने वाले पहली खिलाडी है किस देश ने हालही में औरियन अंतरिक शियान लांच किया है किस देश ने लांच किया है अमेरिका देश ने करेक्ट अंसर ओप्शन एवाला हालही में औरियन अंतरिक शियान अमेरिका ने लांच किया है नेक्स कुशन है हालही में अनवर इबराहिम ने किस देश के दसवे प्रधान मंतरी के रूप में शपत ली है किस देश के दसवे प्रधानमंत्री बने है अनवर इब्राहिम करेक्ट अंसर क्या होगा इसमें से ओप्षन डीवाला, मलेशिया, मलेशिया कंट्री के ये नए प्रधानमंत्री बने है किस भारती कंपनी ने हालही में बिसलेरी को साथ हजार करोड रुपे में खरीदने की घोशना की है किस भारती कंपनी ने खरीदने की घोशना की है टाटा कंजूमर प्रोडेक्ट्स लिमिटेड ने टी सी पील दुआरा हालही में बिसलेरी को साथ हजार करोड रुपे में खरीदने की घोशना की गई है दीखे नेक्स्ट गोशन है हालही में 77% स्विकृती के साथ विश्व के सरवाधिक लोगप्रिया नेता कौन बने है कौन है हमारे भारत देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ये देश के सरवाधिक लोगप्रिया नेता है पुरे देश भी नहीं, पुरे विश्व के सरवादिक लोगप्रिया नेता है ये कितने वोट के साथ? 77% देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा लोगप्रिया है नेक्स्ट कॉशन है, भारत के पहले शिकार विरोधी कुत्ते का निधन हाल ही में हुआ है उसका नाम क्या है? ज़ौरबा नाम है, शिकार विरोधी शिकार करने जो आते थे उसका ये विरोध करता था और इनको ट्रेक करता था और अधिकारियों की मदद करता था दिखें, बेल्जियम मैली नॉइज नसल के ज़ौरबा को मुख्य रूप से काजे रंगा रास्टुद्यान में तैनाध किया गया था काजे रंगा रास्टुद्यान असमराच्य में है, एक सिंग वाले गेंडे के लिए फीमस है उसने कई वन्य जीवों के शिकारियों को ट्रेक करने में अधिकारियों की मदद की थी क्या नाम है इसका जौरबा करेक्ट अंसरों का ओप्शन सीवाला मिजोरम मिस्वरम राजी सरकार बांगलादेश से भागे हुए चीन कुकी समुदाए के 270 आदिवासियों को आश्रे प्रदान करेगी नेक्स कोशन है यूरोपिय संसद ने हाल ही में किस देश को आतंकवाद प्रायोचक देश घोशित क्या है रूस देश के नेता है क्या नाम इनका वलादेमीर पुतीन इस देश को यूरोपिय संग ने हाल ही में रूस देश को आतंकवाद प्रायोचक देश घोशित कर दिया है देखे नेक्स क्योशन है भारत ने हाल ही में अगनी तीन मिसाइल का सफल परिक्षन कहां किया कहां पर किया ओडिसा राज्य में ओडिसा राज्य में अगनी तीन मिसाइल का सफल परिक्षन किया गया है नेक्स्ट है हाल ही में संगाई महसव 2022 किस राज्य में शुरू हुआ यह शुरू हुआ है मानिपूर राज्य में पॉप्शिर बापने चाहेत, संगाई महाद सव, 2022 किस राज्य में शुरू हुआ है मानिपूर राज्य में? next question दिखें हाल है में किस राज्य में स्वच्छता के मामले में इंदाउर की तरज पर सफाई विवस्ता का मसदा तेयार किया है किसे रज्य में उत्तरपरदेश रज्य में किसे दक्षिन भारती आभीनेतरी ने अभीनेतरी ने म।पॉपॉलर फीमेल स्टार का खिताब जीता है किसे देश दोवरा लाउंच किया गया है यहां भारत देश के द्वारा लाउंच किया गया है उप्रेशन टर्ट शिल्ड देखें CITES ने ताजेब पाने के कच्छों की अवैद शिकार और अवैद वैपार को खतम करने के लिए वन्यजी अपराद नियंतरन ब्योरो द्वारा शुरू किया है उप्रेशन टर्ट शिल्ड ठीक है आपको समझ में आया कि यह क्यों शुरू किया गया है उप्रेशन टर्ट शिल्ड पच्छों के अवैद शिकार और व्यापार पर रोक लगाने के लिए किसने हालहे में इंडिया the mother of democracy पुस्तक का विमोचन किया है धर्मेंद्र प्रधान ने टर्मेंद्र प्रधान केंद्र सिक्षा और कोशल विकास मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान इन्होंने 24 नमंबर को नई दिल्ली में भारती एतिहासिक अनुसंधान परिसेद दुआरा तैयार और प्रकाशित पुस्तक इंडिया दा मदर ओफ डैमोक्रसी का विमोचन किया है चलिए नेक्स कुशन के तरह बढ़ते हैं नाम है इनका बैटसी सावेज पैरु देश के नई प्रधान मंतरी बने है नेक्स कोशन है किस राजसरकार ने किया है राजस्थान राजसरकार ने बाइस लाग किसानों का चवदा हजार करोड रुपे का गर्ज माफ कर दिया है नेक्स कोशन है भारत का पहला नाइट स्काई अभिहारन हालही में कहां स्थापित किया जा रहा है यह लद्दाक में स्थापित किया जा रहा है याद रखेगा भारत का पहला नाइट स्काई अभ्यारण हालही में लद्दाक राज्य में स्थापित किया जा रहा है लास्ट वाला कोशन आप सभी लोगों के लिए जिस कांसर आपको कमेंट करके बताना है कोशन है खादी और ग्रामो उद्द्योग आयोग के CEO के रूप में हालही में किसे नियुक्त किया गया है KVIC के नए CEO कौन बने हैं आपको कमेंट करके बताना है आपके पास चार आप्शन है आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अगर आपको useful लगी है helpful लगी है तो प्लीज हमारे इस चानल को अभी सब्सक्राइब करें बैल नोटिफिकेशन आइकन पे all प्रेश जरू कर दे जब भी हम वीडियो अप्लोड करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा थांच जाएगा थांच जाएगा